Kiya Aap Aisi Park Mai Jana Pasand Karein Gay जहाँ पर गंदगी के ढेर लगे हों? हालांकि इस वक्त जम्मू में सफाई सुथराई को लेकर बड़ा ध्यान रखा जा रहा है। स्मार्ट सिटी के तहत कई प्रोजेक्ट्स इस वक्त जम्मू शहर में चल रहे हैं। थोड़ी सी बारिश के कारण सड़कों पर आपने गंदगी के ढेर ज़रूर देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको पार्क में गंदगी के ढेर दिखाएंगे कि किस तरह से इन पार्क्स की हालत बनी हुई है। हालांकि अगर हम गांधीनगर की बात करें तो गांधीनगर में बहुत सी पार्क्स हैं, चाहे वो फ्लोरिकल्चरल की पार्क्स हों या फिर म्यूनसिपलिटी पार्क्स हों, बहुत सी पार्क्स आपको देखने को मिलेंगी और ये एक वीआईपी एरिया माना जाता है। यहाँ पर लोगों का भी काफ़ी ज़्यादा आना जाना लगा रहता है। लेकिन इस तरफ की अगर आप तस्वीरें देखें तो बिल्कुल गांधीनगर ग्रीन बेल्ट की ये पार्क है। बारिश के बाद इस पार्क की हालत क्या हुई है आप ये तस्वीरों में देख सकते हैं। और बड़े अफसोस की बात है कि ये एडमिनिस्ट्रेशन तरक्की के बड़े बड़े दावे करती है, उसके बावजूद देखें गेट के सामने क्या हालत है। उसके बाद बाहर अगर आपको दिखाएं तो बाहर भी इसी तरह के गंदगी के ढेर आपको देखने को मिलेंगे। अगर किसी शख्स ने इस पार्क में आना होगा, मुझे नहीं लगता कि वो गेट क्रॉस करके अंदर जाना पसंद करेगा, क्योंकि अंदर भी गंदगी के ढेर हैं और बाहर भी गंदगी के ढेर हैं। चाहे ये पार्क फ्लोरिकल्चर के अंडर हो या म्यूनसिपलिटी के अंडर हो, लेकिन सफाई सुथराई पर ध्यान देना एडमिनिस्ट्रेशन का फ़र्ज़ बनता है। यहाँ पर आपको शराब की बोतलें मिलेंगी, देखें बिल्कुल सामने शराब की बोतलें मिलेंगी, इस तरफ भी शराब की बोतलें मिलेंगी, पॉलीथीन मिलेगा, गंदगी के ढेर मिलेंगे। बड़े अफसोस की बात है कि एडमिनिस्ट्रेशन के वो खोखले दावे आज ज़मीनी सतह पर यहाँ पर साबित हो रहे हैं कि किस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन के ये खोखले दावे हैं। सफाई सुथराई की बात की जाती है, डेवलपमेंट की बात की जाती है, इन सब चीज़ों के बावजूद भी देखें कि क्या कोई, कोई इस पार्क में आना पसंद करेगा? अगर कोई शख्स इस पार्क में आएगा तो वो यहाँ पर क्या देखेगा, वो क्या देखना पसंद करेगा, वो कहाँ बैठना पसंद करेगा? डस्टबिन अगर आप देखें, डस्टबिन एक कोने में पड़ा हुआ है, उसका ढक्कन दूसरे कोने में पड़ा हुआ है, गंदगी के ढेर लगे हुए हैं। दूर एक डस्टबिन दिखाई दे रहा है, वो भी उल्टा पड़ा हुआ है और उसका ढक्कन कहीं और पड़ा हुआ है। और अगर कोई भी इस पार्क में आना चाहे, यहाँ पर बैठना चाहे तो उससे मच्छर काटेंगे, उससे डेंगू हो जाएगा, जिस तरह यहाँ पर गंदगी के ढेर नज़र आ रहे हैं। चारों तरफ अगर आप एक बार तस्वीरें देखें, पहले तो बहुत कम लोग आपको इस पार्क में देखने को मिलेंगे। अगर कोई लोग यहाँ पर आएँ भी तो वो किस तरह से आएंगे, वो यहाँ पर क्या देखने आएंगे? क्योंकि पार्क में इंसान जाता है कुछ देर आराम करने के लिए, बैठने के लिए, लेकिन ये जगह आराम करने के काबिल है ही नहीं, ये बैठने के काबिल है ही नहीं। तो फिर एडमिनिस्ट्रेशन कौन से दावे कर रही है तरक्की के? एडमिनिस्ट्रेशन कौन से तरक्की के दावे कर रही है और कौन सी स्वच्छ भारत मिशन की बात कर रही है? क्योंकि स्वच्छ भारत मिशन चलाया जा रहा है। सुबह सुबह म्यूनसिपलिटी की गाड़ियां गाना बजाते हुए निकल जाती हैं, स्वच्छ भारत का इरादा कर लिया हमने, लेकिन यहाँ पर आपको वो स्वच्छ भारत देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको सिर्फ गंदगी ही गंदगी देखने को मिलेगी। और ग्रीन बेल्ट पार्क की ये तमाम तर तस्वीरें हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे थे।
उम्मीद करते हैं कि इंतज़ामिया ये खबर देखने के बाद, ये वीडियो देखने के बाद जागेगी, इस पार्क में आकर यहाँ पर सफाई की जाएगी और इस पार्क को गंदगी से पाक किया जाएगा, क्योंकि बहुत से लोग यहाँ पर आते होंगे लेकिन वो गेट से ही बाहर चले जाते होंगे, क्योंकि अंदर स्मेल आ रही है, गंदगी के ढेर लगे हुए हैं, शराब की बोतलें पड़ी हुई हैं, थोड़ी सी बारिश के कारण सारा गंद रोड से सीधा गेट से अंदर इस पार्क में आ पहुंचा है, लेकिन किसी ने इस तरफ तवज्जो नहीं दी, क्योंकि बरसात का भी मौसम है और ऐसे मौसम में एडमिनिस्ट्रेशन को ख्याल रखना चाहिए, साफ़ सफाई का ख्याल रखना चाहिए। उसके बावजूद यहाँ पर ऐसा कुछ देखने को मिल ही नहीं रहा है। ग्रीन बेल्ट पार्क है ये, यहाँ गांधीनगर में ये पार्क मौजूद है और लोगों का यहाँ पर आना जाना लगा रहता है। उसके बावजूद अगर इतने गंदगी के ढेर देखने को मिलेंगे तो क्या आप साबित कर रहे हैं कि कौन से स्वच्छ भारत मिशन की आप बात कर रहे हैं, कौन सी आप डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, कौन सी सफाई सुथराई की बात कर रहे हैं। बहरहाल आप, आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा।